जी।
लेकिन मामला सर यहीं तक नहीं है राहुल गांधी का। ये बांग्लादेशी पत्रकार तो छोड़ ही नहीं रहे हैं, बार बार वो चुनौती दे रहे हैं कि भाई मुझे मेरे सवाल का जवाब दो, तुम anti national anti Indian gang से मिलते हो। अब तो कह रहे हैं कि ये शादीशुदा है, दो दो बच्चे हैं, तो गॉसिप तो बहुत होती रही है कि कोई कहता हंगरी में है, कोई कहता अफ्रीका में है। अब तो सलाहुद्दीन दोनों बच्चों के नाम भी बताने लगे हैं।
हाँ मनीष जी, ये जो दूसरा खुलासा है, ये इसको मैं बहुत गंभीरता से ले रहा हूँ और बहुत ज्यादा गंभीरता से ले रहा हूँ जितना लेना चाहिए। और इसको मैं कहूंगा कि हर दर्शक हमारा जो है उसको गंभीरता से ले, और उसका कारण है इस पर भी congress को सांप सूंघा हुआ है। वो दुनिया भर की बातें इधर उधर की कर रहे हैं। वो जो प्रवक्ता उनके सड़क छाप जो हर बात पे टांग अड़ाते थे, वो भी बिल्कुल एकदम सन्नाटा खिंचा हुआ है, सांप सूंघा हुआ है उनको कि बिल्कुल बोल नहीं रहे कि क्या हुआ। और ये ये जो कुछ कहा है सलाउद्दीन सलाउद्दीन शोएब चौधरी नाम है उनका। हम लोगों अभी तीन दो तीन दिन पहले भी हम लोगों ने बात की थी जब उन्होंने पहले दिन ट्वीट किया था, लेकिन कल रात में जिस समय अपना प्रोग्राम खत्म हुआ उसके बाद रात में मनीष जी उन्होंने रात में ही ट्वीट किया था और ये पूरी स्टोरी जो है राहुल गांधी की लिख कर दी है उन्होंने, पूरी लिख कर अपने Twitter पे भी डाली है, उसका लिंक दिया है, दर्शक उसको जाकर पढ़ सकते हैं। मैंने अपने उस पर भी दे दिया है उसका लिंक, आप उसको जाकर पढ़ सकते हैं। लेकिन मनीष जी, बात यहीं तक नहीं कि उन्होंने लिंक लिया और उस पर डाल दिया, ऐसा नहीं है। ये पहला मौका है इस परिवार के ऊपर अटैक का कि वो आदमी जो आदमी अटैक कर रहा है, जो आदमी बता रहा है कि इसके क्या क्या कर्म है, क्या क्या करतूते हैं, वो आदमी बिल्कुल सामने आकर खड़ा हो रहा है। और वो कोई ऐसा नहीं कि कोई डग्गेमारी में है या कोई प्राइवेट वेबसाइट चलाने वाला है या कोई एक वीलागर है, नहीं, वो आदमी बांग्लादेश के प्रतिष्ठित पत्रकारों में से है और उसका एक लंबा जीवन है। और वो आदमी जीवन के इस पड़ाव पर जिस समय बांग्लादेश में आग लगी हुई है उस समय वो आदमी आकर इसकी कलाई खोल रहा है। तो और उसकी उस, उसकी कोई दुश्मनी क्या हो सकती है इससे? वो बांग्लादेश का संपादक, ये यहाँ का रहने, यहाँ का नेता, लेकिन वो उसके बावजूद मैंने डाल दिया मनीष जी ऊपर भी डाला है, दोनों दर्शक उसको पढ़ लेंगे कि वो आ, उस आदमी का इससे क्या इससे क्या लेना देना। लेकिन आ, वो बात ऐसी फंसी पांच तारीख को जिस समय शेख हसीना भागी और उसके बाद जब उन्होंने इसको डिस्क्लोज किया कि संभव कि ये मिला था ता, तारिक तारिक रहमानी रहमान से, तब जो है बात आगे बढ़ी। और मेरे ख्याल से इन्होंने कुछ अनर्गल दबाव डालने का प्रयास किया राहुल गांधी राहुल गांधी की पूरी जो कंपनी है, जो भी उनके लोग हों। और उसके बाद फिर वो आदमी लगातार खुलासे कर रहा और कल रात में जो अपनी स्टोरी उन्होंने ट्वीट करी है, वो पढ़ने वाली स्टोरी है। कुछ चीजें आपको लगेंगी कि हम तो हम तो इसको जानते थे, लेकिन उसमें कुछ चीजें ऐसी है जो पहली बार दुनिया को पता चला है। और वो आदमी छुप, देखिए इससे पहले आती थी मनीष जी, ये आप याद करिए 2011-12 से वो बड़ा शुरू हो गया था कि सोनिया दुनिया की चौथी धनी महिला और फलाना ढिमाका, लेकिन वो चीजें हमेशा किसी वेबसाइट पे आ गई तो पता चला वेबसाइट किसकी, किसी को नहीं मालूम, कौन चलाता है ये नहीं मालूम, किसने लिखी ये नहीं मालूम, वो गुमनाम चला करती थी तो उसको बहुत ज्यादा कोई वजन भी नहीं मिलता था। लेकिन अब की बांग्लादेश के एक प्रतिष्ठित अखबार के प्रतिष्ठित संपादक ने स्वयं लिखी है वो कहानी, लिखकर उन्होंने ट्वीट किया। ट्वीट करने से पहले उन्होंने बाकायदे बताया कि मैं ये खबर ट्वीट करने जा रहा हूं, और रात में ग्यारह, ग्यारह, बारह बजे करीब उन्होंने वो टाइम दिया था और उतने बजे उन्होंने खबर उसको ट्वीट कर दिया, आप उसको पढ़ सकते हैं। तो ये मनीष जी जो सबसे खास बात यह है कि इनको ये कांग्रेसी इसका मुंह नहीं चुरा सकते, उसका कारण बता रहा हूं। अभी तो उस खबर पे आता हूं कि उस पर है क्या, लेकिन जरा याद करिए कि ये राफेल को लेके क्यों नाचे थे ये। राफेल में कोई शेरपा नाम का एक एनजीओ, वो भी फ्रांस का कोई एनजीओ जिसको कोई जानता नहीं दुनिया में, वो सोरोस से पैसा लेके अपना वहीं कमाता खाता है, उस, उस शेरपा ने कहा कि ये शेरपा नाम के एनजीओ का कि नहीं नहीं साहब राहुल राफेल में पैसा खा लिया गया है। ये कांग्रेसी नाचे, बेतहाशा नाचे, तीन चार साल नाचे, ये लगातार नाचे, किसे मोदी ने पैसा खा लिया और अंबानी, अंबानी को पैसा दे दिया, किसके कहने पे? वो शेरपा एक एनजीओ कह रहा था फ्रांस का।
हम्म।
उसके बाद, उसके बाद इनको नहीं समझ में आई तो फिर उन्होंने एक MEDIA पार्ट एक कंपनी है, वेबसाइट, वेबसाइट चलाती है फ्रांस के अंदर, कि MEDIA पार्ट ने लिख दिया कि इसमें पैसे का लेन देन हुआ है तो मोदी ने पैसा ले लिया, और ये उस पर भी ये दो तीन साल नाचे, लगातार नाचे। तो ये एक फ्रांस की एक कंपनी जो यहाँ से हजारों किलोमीटर दूर है और उसको कोई जानता नहीं यहाँ पे ना कभी, मेरे ख्याल से राफेल वाला अगर पीरियड छोड़ दीजिए तो उस MEDIA पार्ट को कोई यहाँ खोल के भी नहीं देखता होगा कि वो फ्रां-, फ्रांसीसी है, वो प्रोपोगंडा साइट है, वो जानबूझकर इसी तरह के कामों के लिए ये वामपंथी इसको चलाते हैं। और वो, वो साइट अगर कुछ लिख देती है तो ये यहाँ तीन साल इस देश के प्रधानमंत्री की नाक में दम कर देते हैं। यहाँ पर कोई ऐसी वेबसाइट ने नहीं कहा, यहाँ पर कोई वीलागर ने नहीं कहा, यहाँ पर रेगुलर जो अखबार छपता है और ब-, बंगाल की ढाका राजधानी छपता है और उसका संपादक है जो सही, सही क्या था मनीष जी उसका, हाँ सलाउद्दीन शोएब चौधरी, वो उसका संपादक है और वो संपादक अपने नाम से बाईलाइन लिख रहा है, तो उस पर ये कैसे मुंह छुपा सकते हैं?
सलालुद्दीन सलालुद्दीन शेख, शोएब चौधरी।
और मुझको मैं इन, ये तो भागेंगे, देखिए ये भागेंगे क्योंकि उस आदमी ने बड़े अथॉरिटी से लिखा है जो कुछ लिखा है, लेकिन ये तो मैंने कहा इन, इनके तो दुम पर पैर रख दिया, अब ये बिलबिलाएंगे भागेंगे। लेकिन मनीष जी शर्म आती है भाजपा के ऊपर।
कि भाजपा के प्रवक्ताओं को कौन रोक रहा है? भाजपा के प्रवक्ताओं के मुंह पर पट्टी किसने बांधी है, आंख पर पट्टी किसने बांधी है कि उनको दिखाई नहीं दे रहा ये? और आपके प्रधानमंत्री को तीन साल ये गालियां देते रहे, चौकीदार चोर है, फलाना ढिमाका, न जाने इन्होंने क्या क्या कहा, और वो हजारों किलोमीटर दूर फ्रांस में छपी है खबर पे, और ये बिल्कुल पड़ोस में छपी खबर है। और वो और वो सबसे खास बात, वो जो फ्रांस की खबरें आई थी, राफेल की आई थी, कि उसमें किसने लिखा, कौन था लिखने वाला, ये कोई नहीं जानता। बस ये कि साहब वो फलानी वेबसाइट पे लिखा गया था, इतना उसमें केवल जानकारी होती थी कि फलानी वेबसाइट पे लिखा गया। यहाँ पर आने वाला खुद सामने आ रहा है, यहाँ के न्यूज चैनलों पे आ रहा है, यूट्यूब पे आ रहा है, और वो आदमी डंके की चोट पे कह रहा है कि मैंने लिखा है, तो क्यों नहीं जवाब? इन, इन कांग्रेसियों की तो कायदे से खोपड़ी के बाल नोच लेने चाहिए कि बताओ ये सच है कि नहीं है। ये ये मनीष जी, ये सबसे बड़ा सवाल है। उसके बाद हम लोग आते हैं कि ये है क्या कहानी, और इस पे जो मेन मेन कहानी,
ये उससे उसी से जुड़ा हुआ सर ये हिंडनबर्ग रिपोर्ट, काट की हांडी दोबारा चढ़ा दी।
हाँ।
कौन चिरकुट हिंडनबर्ग है कि आपने भारत के पूरे अर्थतंत्र को एक एक फर्जी रिपोर्ट के आधार पर आपने तोड़ दिया।
हाँ, ए, ए, वो वो हिंडनबर्ग पे पिछले साल ये देश जो है पंद्रह बीस लाख करोड़ का झटका झेल चुका, उस पे उस पर डिफेंसिव तो सारे भाजपाई, लेकिन आज भाजपाई प्रवक्ताओं को चाहे जिस विषय में डिबेट होती उनको सबसे पहले वही उठाना चाहिए था जो सलाउद्दीन का लेख है। लेकिन मैं देख रहा था, मैंने दो तीन डिबेटें देखी, उसमें भा, भा, भाजपाई प्रवक्ता मेरे ख्याल से वो राहुल गांधी से ज्यादा परहेज कर रहे हैं उस उस रिपोर्ट पे जिक्र करने से, उस रिपोर्ट का नाम लेने से। तो शर्म आती है कि ये लोग, ये सत्ताधारी दल के राजनेता हैं और narendra modi इनके सहारे चुनाव चुनाव लड़ने जा रहे हैं या इनसे लड़ने की बात कर रहे हैं। असंभव हो ही नहीं सकता। जो आपको थाली में सजा हुआ मुद्दा है और जिस पर ये राहुल गांधी का मुंह काला हो जाएगा, ये उसकी बात नहीं कर रहे। इनको शर्म नहीं आ रही इन भाजपाइयों को।
और ऊपर से देखिए इतना गंभीर मुद्दा है, तो ये जो आपने बहुत अच्छा राफेल का उदाहरण देकर मुझे लगता है इससे बेहतरीन नहीं हो सकता। ये पाराओं को देखिए, पारा गैंग क्या करता है, इसका जो पूरा इकोसिस्टम है, फलाना जर्मनी के फलाना, स्विट्जरलैंड के फलाना अखबार के रिपोर्ट में ये कहा गया। मतलब जैसे कारवा मैगजीन एक थी, कारवा मैगजीन में एक फर्जी खबर बनाई कि जज लोया की हत्या में अमित शाह की भूमिका है। अब एक कारवा फर्जी वेबसाइट, उस वेबसाइट के, के रिपोर्ट के आधार पर प्रणय जेम्स राय के चैनल पर यह बैठ करके राग अलापा, अब तक इसको गिरफ्तार नहीं किया गया।
हाँ।
यदि दूसरी कोई सरकार होती तो ये जेम्स राय का चेला कब का गिरफ्तार होता। भाजपा के तत्कालीन अध्यक्ष, देश के वर्तमान गृह मंत्री के खिलाफ ऐसी फर्जी पत्रकारिता की ये छुट्टा घूम रहा है। मैं बार बार उठाता हूं इस मुद्दा को, इस आदमी को उस पूरे रिपोर्ट के आधार पर गिरफ्तार करके जेल में डालना चाहिए। ये मैग्सेसे अवार्ड जीत गया, इसका मतलब ये नहीं है कि ये, ये कुछ भी करेगा। इसकी हर हमेशा फर्जी किसी अखबार के मुताबिक, और सलालुद्दीन तो बेसिकली एडिटर, हम और आप सब पत्रकार रह करके अखबार में काम किया है। कोई रिपोर्टर यदि बाईलाइन छापता है तो पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके ऊपर आ जाती है। वो संपादक होकर के बाईलाइन छाप रहे हैं और ये कोई एक्शन नहीं लगा उसके ऊपर।
और मैंने और मैंने मनीष जी उस अखबार की सारी अखबारें कुछ और भी देखी, मैंने कहा जरा खबरें देखूं, खबरों का क्या स्तर है और कैसी, क्योंकि बांग्लादेश के अखबार हम लोग पढ़ते नहीं है, तो वो वास्तव में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का अखबार है, वो अखबार है, मतलब बेहतरीन अखबार है। उसके खबरों को मैंने नीचे तक की देखी, कम से कम दस बीस खबरें, तो वो वो वहाँ बांग्लादेश की खबरों के साथ इंटरनेशनल खबरों पे वो ध्यान देते हैं। और वो जो लिखा जा रहा है सलाउद्दीन चौधरी के लिए कि वो अंतर्राष्ट्रीय ख्याति के पत्रकार है और बांग्लादेश के बिल्कुल बगल में है, तो उनकी उनकी रिपोर्ट को तुम ऐसे कैसे इग्नोर कर दोगे? तुमको जवाब देना पड़ेगा, तुमको घर तक, तुम्हारे घर में घुस के सवाल जवाब होंगे और इसका जवाब तो राहुल गांधी को मनीष जी देना ही पड़ेगा। जो बात जो और चीजें जो गई, अभी आता हूँ, अब जरा उस रिपोर्ट पे आ जाऊं, उसके बाद आप लोग दर्शक समझेंगे कि वो मामला क्यों महत्वपूर्ण है। देखिए इसमें चार पांच नाम बड़े महत्वपूर्ण, एक तो राहुल गांधी खुद, एक जुआनिटा करके है महिला, उसकी उन्होंने बात की है, और वेरोनी, वेरोनिका कॉर्टली जिसका हम लोगों ने एक दिन फोटो दिखाया था मनीष जी, वो बैठा एजबेस्टन में मैच देख रहा था 1999 में, वो वाले है, नथालिया रामोस है, उसका जिक्र है, और हाँ प्रिंसेस नोइला जहीर, प्रिंसेस नोइला जहीर अफगानिस्तान की, उनका उनका परिचय है, और उन सब के बारे में बड़ा विस्तार से दिया, बहुत लंबी कहानी है।
हम्म, हम्म।
मैंने कहा इसको पढ़िएगा तो आप लोग को कम से कम आधा घंटा तो पढ़ने में लगेगा, मैंने निकाल के रखा कुछ, उसका पढ़ दूंगा अभी। लेकिन मनीष जी और उस संपादक ने इतने दिन बाद जो दिया है, तो वो उन्होंने उस जो राहुल गांधी के साथ उस समय ट्रिनिटी कॉलेज में पढ़ते थे कुछ लोग, उनसे उन्होंने बात की है, तो उन्होंने खैर इन विषयों पर अभी बात नहीं की। उन्होंने पहले पहले तो इसके खान पान ये एक तरह से उन्होंने इंट्रोडक्शन दिया है कि मैंने तुम्हारे बारे में पता सब कुछ कर लिया है, कहाँ से, तो वो उसके अब बीकन कौन सा हो, जानवर होता
ऑडियो अच्छा ठीक ठीक है, ठीक है, बीच में ऑडियो गड़बड़ हुआ था सुन।
ये तली, हाँ तली तली हुई बे, तली हुई बेकन खाते हैं, और इसको जो है बीफ बीफ स्टीक पसंद है।
हाँ।
बीफ स्टीक, अब बीफ अगर इसके हिसाब से कहो तो गौ हत्या कर लीजिए एक तरह से, कि गौ मांस की जो स्टीक बनती है सेकी जाती है लोहे रख के, वो इसको बड़ी पसंद है, यहाँ से उन्होंने शुरू किया है। और उसके बाद है मनीष जी, देखिए इसका पहला जो पहला जो इसका अफेयर उन्होंने बताया वो नोएला जहीर, प्रिंसेस नोएला जहीर अफगानिस्तान। तो गौर करिए कि जो टाइम लाइन है मनीष जी, वो टाइम लाइन है नब्बे के बाद की है, चौरानवे पचानवे छियानवे मान लीजिए नाइन्टी एट तक की जाती, नाइन्टी एट के बाद वो उससे अलगाव हो गया। तो ये जिस समय वहां घनघोर तालिबान व्यवस्था थी, आज तो फिर भी कुछ कम है, उस समय तो तालिबान ही राज करते थे, आ, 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 लादेन वहां पे जिंदा था, और उस समय वो आ, अफगानिस्तान की राजकुमारी वो उससे ये इश्क लड़ा रहा था, और नोएला जहीर के साथ इसका इश्क वहां तक पहुंचा कि उन्होंने लिखा है कि वो नोएला जहीर दिल्ली आई, और दिल्ली वो देखिए उस चैप, जिस चैपल का जिक्र Subramanyamwami ने किया है, उस चैपल का जिक्र सलाउद्दीन शोएब ने भी किया है कि उस चैपल में ले जाकर बाकायदे वहां लोगों ने पूजा की और उसने इस्लाम धर्म छोड़कर ईसाई धर्म अपना लिया था।
ये सबसे खास बात है कि इस्लाम धर्म छोड़कर ईसाई धर्म अपनाया था, दत्तात्रेय ब्राह्मण नहीं हुई थी वो। ये ये जरा दर्शक समझ लीजिए, ये बताता है ना सुब्र सुरजेवाला कि वो दत्तात्रेय ब्राह्मण, तो दत्तात्रेय ब्राह्मण नहीं, वो ईसाई हो गई थी और वो गर्भवती थी। ये सब कुछ है उस स्टोरी में कि वो गर्भवती थी और गर्भवती होने के बाद राहुल गांधी ने शादी से मना कर दिया। उसने कहा कि तुम इसका एबॉर्शन करा दो। तो उसके बाद फिर उस, उस महिला ने कहा कि ये बहुत दो कौड़ी का आदमी है और इसका साथ अब हम नहीं रह सकते, और फिर उसने इनको नमस्कार कर दिया और वो चली गई। बाद में 2013 में उन्होंने दिया कि उसकी शादी कहाँ हुई, किससे हुई, मिस्र के किसी राजकुमार के साथ 2013 में फिर उसकी शादी हुई। तो वो इसका पहला अफेयर था और वो अफेयर ये बता रहा है कि ये ये माँ बेटे ये ईसाई ही हैं। ये मैंने इसलिए इसका जिक्र किया क्योंकि इसको आप समझ लीजिए कि बहुत खुलकर उन्होंने लिखा है कि अंदर जो चैपल बना था, चैपल का जिक्र एक बार हम लोग मनीष जी कर चुके हैं अपने किसी एक कार्यक्रम में। और चैपल वो एक छोटा सा चर्च जिसे आप घर के अंदर बनाते हैं वो होता है। तो वहां पर तो ये राहुल गांधी ईसाई है, ये पुष्टि वो हालांकि उन्होंने इस संदर्भ में लिखा नहीं, उन्होंने लिखा तो नोएला जहीर के बारे में है, लेकिन जब वो चैपल का जिक्र आया तो आप समझ जाइए कि ये ये एक तरह से ये भी पुष्टि है ये आदमी ईसाई था। और ये भी उन्होंने लिखा है कि वो इस्लाम छोड़ के ईसाई हो गई थी, ये नोएला जहीर के विषय में दिया है। और फिर वहां से मनीष जी शुरुआत होती है वेरोनिका कार्टेली की, कि वेरोनिका कार्टेली जो है ये उन्नीस सौ अट्ठानबे में संपर्क में आ गई थी और ये दिल्ली भी आई जिस समय राहुल गांधी यहाँ पे आया। सोनिया गांधी याद करिए, सोनिया गांधी का उस समय एंट्री हो रही थी राजनीति के अंदर, और वहां से फिर वेरोनिका कार्टेली के साथ इसका चला 2004 में इसका इंडियन एक्सप्रेस में कौन गोपीनाथ, सुनंदा गोपीनाथ, सुवर्णा गोपीनाथ, उन्होंने इसका इंटरव्यू लिया था। तो उसमें इसने इसने बताया था कि मेरी एक स्पेनिश गर्लफ्रेंड है, उसका वो वेटर है, मुझको अच्छे से याद क्योंकि मैंने वो पढ़ा था वो, वो इंटरव्यू, बाकी अखबारों ने भी छापा था। तो उसकी भी कलाई खोली है सलाउद्दीन शोएब ने कि हाँ उसका नाम तो इसने ठीक बताया था, जुआनिको जुआनिका कार्टेली, वे वेरोनिका वेरोनिका कार्टेली, लेकिन इसने उसकी राजनीति उसकी जो नागरिकता बताई वो गलत बताई थी। क्या कि वो है कोलंबिया, कोलंबियन ही है वो। ये वो वहां पर बाद में स्पेन में रह के पढ़ी तो स्पेनिश वो बोल लेती है, स्पेन में वो काम वाम कर रही थी, लेकिन वो कोलंबिया की है और कोलंबिया के बहुत बड़े ड्रग डीलर की लड़की है वो। ये उस ए, सोच लीजिए कि कोलंबिया वैसे पूरी दुनिया में मशहूर है ड्रग की तस्करी के लिए, और वहां के सबसे बड़े तस्कर की लड़की वो इसकी प्रेमिका है। अब तो क्या मतलब, अब तो समझिए बच्चे हैं वो, अभी आगे बताता हूँ जो राहुल गांधी के बारे में खुलासा किया उस आदमी ने, जबरदस्त खुलासा है।
और उसने बताया कि उसके बाद वो लगातार यहाँ आती रहती है और एक, एक उन्होंने दिया एक, एक कोई प्रकरण दिया है कि कोट्टायम में वो back water lake back water lake जो थी वहां पर तीन दिन वो इसके साथ रुकी थी। तो एक वहां पे समाज सेवक है, प्रोफेसर है किसी कॉलेज के, उन्होंने पीआईएल भी की थी, कुट्टू स्वामी ना, कुट्टू स्वामी संभव, हाँ संभवतः कुट्टू स्वामी नाम है उनका, उन्होंने इसके खिलाफ पीआईएल भी की, लेकिन वो 2003 में की थी, 2004 में सरकार आ गई, उसके बाद पीआईएल क्या हुआ कि आज तक किसी को नहीं मालूम कि ये आदमी ये एक एक, एक महिला को लेके कैसे उन उन जगहों पर चला गया जो प्रतिबंधित जगह है जहां हर आदमी व्यक्ति नहीं जा सकता, और ये तीन दिन वहां पे रहा था। उसके अलावा उन्होंने दिया कि अंडमान निकोबार में रही, लक्षद्वीप में रही, और उसके साथ होटल के होटल शेयर किया, फिर वो बहुत ज्यादा विस्तार में चले गए हैं। और उसी के साथ उन्होंने मनीष जी जो लिखा है कि इसके दो बच्चे हैं, ये सबसे सनसनीखेज खुलासा है जो ये खुद नहीं बताता और ना ही कोई कांग्रेसी इसके बारे में बात करता है। उन्होंने लिखा है कि इसके दो बच्चे हैं, न्याक न्याक मिंची और मिनिक मिंची, विंची विंची है मिंची भगवान जाने, विंची कहते हैं क्योंकि V I V I N C I लिखते हैं कि एक बच्चे का नाम है न्याक विंची, वो है उन्नीस साल का लड़का है, और लड़की है जो दूसरी छोटी वाली उस, उसकी उम्र है पंद्रह साल, वो मिनिक विंची उसका नाम है और वो पंद्रह साल की है, और वो दोनों अपनी माँ के साथ रहते हैं, लेकिन सरनेम इसी का लगाते हैं जो ये विंची ये लिखता है। और यहाँ पर आके मनीष जी जो धागा जुड़ता है वो राहुल गांधी का जुड़ता है सुब्रमण्यम स्वामी से। इस सुब्रमण्यम स्वामी ने भी जो अपना रिपोर्ट रिपोर्ट का वो जो दिया है इनकम टैक्स वाला सर्टिफिकेट, वो भी इसको विंची ही बता रहा है। तो ये इस बात से दोनों के तार जुड़ते हैं, और यहाँ पर मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि सुब्रमण्यम स्वामी को थोड़ा हम लोग इंतजार कर लें।
बिल्कुल, और ये इसीलिए है कि बार बार जो हर महीने में गायब होता है, हर क्रिसमस में, न्यू ईयर्स में जो गायब होता है, तो आदमी अपने बच्चों के साथ रहना चाहता है पर्व त्योहार में अक्सर।
हाँ।
और ये जो चीजें कई सारी हुई, ये बनता है दत्तात्रेय ब्राह्मण, क्रिश्चियन तो आसानी से गौ खाते हैं, इसमें ये जो सीख कबाब जिसको लोग लिख रहे थे, ये इसका प्रिय है, एक एक चीज वो खोल रहे हैं, और ये यहां आकर के दत्तात्रेय बनता है।
हम्म। हाँ।
राहुल गांधी की शादी कराने के लिए लालू यादव बारात जाने के लिए परेशान है, तो क्या इन लालू यादव,
वो उन्नीस लालू यादव पांच चार पांच साल बाद लौंडे के बारात निकलेगी। ला, लालू इसके चक्कर में है, वो अपने लौंडे की बारात लेके उसमें बुलाएगा लालू को वो, और उन्नीस साल का चौबीस साल में शादी हो जाएगी उसकी। तो लालू इसके लड़के की शादी में जाने की तैयारी करे, इसकी शादी हो चुकी।
तो कायदे से तो क्राइम है कि भाई तुम अपने बच्चों को ये भाई देश को अवगत कराना चाहिए कि भाई तुम्हारा बच्चा ये है, और वो लोग भी खोल नहीं रहे हैं, ऐसी चुप्पी लगाए हुए हैं, ये कमाल की बात है।
नहीं, उनको तो मनीष जी दाव दिए होगा ना कि अभी मैं प्रधानमंत्री हो जाऊंगा, उसके बाद फिर सब बात आई गई हो जाएगी और तुम लोग आके रहोगे यहाँ पे। और वहां देखिए, हमारे यहाँ शादी विवाह का जितना महत्व उन देशों में इतना ज्यादा महत्व नहीं है। और वो भी वो कोई पैसे कमी तो है नहीं। जब वो बता रहा है कि ड्रग माफिया, ड्रग सरगना है जो एक ड्रग कार्टेल चलाता है पूरा कोलंबिया का, तो पैसा तो उसको अनाप शनाप है ही, उसको एक दूसरा देश भी मिलेगा जहां पे कब्जा हो, तो एक तरह से वो भी पैसा इस, इसके ऊपर लगा रहा होगा, ये किसी तरह देश का प्रधानमंत्री बन जाए। ये ये एक बड़ा खतरनाक संकेत ये अपने आप में, जिसका जिक्र तो उन्होंने भी नहीं किया है, लेकिन ये स्वाभाविक रूप से आप समझ सकते हैं कि एक अंतरराष्ट्रीय सरगना जो ड्रग की डीलिंग डीलर का बड़ा रैकेट चलाता है, उसके लिए अगर उसका दामाद किसी भारत ऐसे देश का अगर वो प्रधानमंत्री बन जाए तो उसकी तो पूरे लॉटरी खुल जाएगी।
तो बिल्कुल सर, और यही है जब अब उसको दोनों चीजों को यदि आप क्लब कीजिए तो नागरिकता इसने ब्रिटिश की ली हुई है, डुअल है इंडिया की नागरिकता लेकर के साथ रहने, ब्रिटेन में तो है कि ब्रिटेन के साथ आप अब दूसरे देश की नागरिक, इसलिए ब्रिटेन का, का कोई कानून भंग नहीं होता है।
हाँ।
जितने पाकिस्तानी माफिया हैं जो सत्ता पर कब्जा करके बाद सत्ता से हटते हैं तो ब्रिटिश नागरिकता लेकर के वो वहां पे रहते हैं, डुअल नागरिकता पाकिस्तान में चल रहा है, भले हमारे देश का हिस्सा था। लेकिन यदि एक चीज और है सर, क्या यही वजह है कि सोनिया ने पूरी तैयारी की हुई थी? सोनिया खुद उन्नीस सौ तिरासी तक भारत की नागरिक नहीं थी। ये नेशनल हेराल्ड साढ़े पांच हजार करोड़ का जो लूट है, घोटाला नहीं है ये तो लूट है। तो क्या इसका मतलब पूरी प्लानिंग थी कि यहां से देश छोड़ने की जब स्थिति होगी तो पूरा पैसा जो है वो बाहर चला जाएगा, पांच हजार करोड़ लेकर के मौज करेंगे दुनिया में। तो एक एक चीज जो है, नेशनल हेराल्ड भी तो Subramanyamwami ने ही खोला हुआ है।
नहीं, उसको तो मनीष जी आप ऐसे समझिए कि पांच हजार करोड़ तो ईडी कह रही है, ये शिकायत में है, लेकिन सारी अब करीब करीब सारी संपत्तियां जब्त हैं इस समय नेशनल हेराल्ड की।
सात सौ इक्यावन करोड़ तो संपत्ति जब्त कर लिया है राहुल गांधी और इन लोगों का।
लेकिन लेकिन हाँ हाँ, तो वो समझिए सारी संपत्तियां वो जब्त होने के बाद साढ़े सात सौ करोड़ है, तो बाकी का सवा चार हजार करोड़ कहाँ है? बाकी का सवा चार हजार करोड़ कहाँ है? तो वो तो पैसा ये बाहर निकाल चुके, बाहर कर चुके, और जो इनसे कमाई हो रही थी वो इनकी बंद हुई है। बाकी तो कायदे से तो इन पर हंटर चलना चाहिए कि वो बताओ कि वो चार हजार सवा चार हजार करोड़ रुपए कहाँ है। और इसके अलावा मनीष जी ये तो फिर वही आ जाता है, योगी वाली बात आ जाती है कि एक जगह पर तो बुलडोजर बहुत पहले चल जाना चाहिए था और दस साल से ये सरकार बैठी चुपचाप नहीं चला रही है। वो जो congress की जमीन पर कब्जा करके जो राजीव गांधी फाउंडेशन का दफ्तर बना है, वो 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 टोटल अवैध ज़मीन पे बना है, वो सरकारी ज़मीन है, कब्जा की हुई ज़मीन है और कोई अधिकार ही नहीं था congress को कि वो राजीव गांधी फाउंडेशन को दे दे। उन्होंने लिख के दे दिया, इन्होंने ले लिया और वहाँ पे बिल्डिंग तान दी, लाखों रुपए महीने का आज भी वहाँ किराया आता है। तो उस ज़मीन उस बिल्डिंग पे तो बुलडोजर चलना चाहिए, उस पर हम लोग किसी दिन और बात करेंगे। तो ये जरा सोचिए कि ये आपको मनीष जी ध्यान होगा कि ये मामला उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर का है कि उस समय इंदिरा गांधी की सरकार ने congress को अपनी सरकार ने अपनी पार्टी को दे दी थी कि तुम नया कार्यालय बनाओ। वो कार्यालय आज तक नहीं बना, लेकिन उसकी ज़मीन जो थी आधे से ज़्यादा वो राजीव गांधी फाउंडेशन को दे दी गई और राजीव गांधी फाउंडेशन वहाँ बनकर तैयार है पूरी बिल्डिंग। वो उस बिल्डिंग पर मनीष जी या तो सरकारी या तो पार्टी का कार्यालय बन सकता है, नहीं तो वो वापस हो जाएगी सरकार को। लेकिन ना तो वहाँ पार्टी का कार्यालय बना, ना वो ज़मीन सरकार को वापस हुई। वहाँ पर एक अवैध राजीव राजीव गांधी फाउंडेशन का दफ्तर बन गया और उस पर आज तक दस साल दस साल से ये भी चुप है, तो ये सरकार की भी कमजोरी है।
बिल्कुल, और वो दफ्तर उसका मतलब है कि प्रॉपर्टी दोनों माँ बेटे की पर्सनल प्रॉपर्टी हो गई। राजीव गांधी फाउंडेशन में सर्वे सर्वा ये दोनों हैं।
पर
तो धीरे धीरे जैसे नेशनल हेराल्ड की प्रॉपर्टी पर जो congress की प्रॉपर्टी थी उस पर जैसे कब्जा माँ बेटे ने कर लिया छिहत्तर परसेंट शेयर लेकर के, वैसे ही ये जो congress की प्रॉपर्टी है हो सकता है इस पे कब्जा कर लिया होगा दोनों माँ बेटे ने।
यही है। नहीं, कैसे कब्जा हो ही नहीं सकता, वो तो ज़मीन तो congress के ही पास है, वो तो अपने जब अपनी रूलिंग थी तब वो कर ले।
नहीं तो सर नेशनल हेराल्ड की, नेशनल हेराल्ड भी तो congress का अखबार था, कैसे खेल हुआ, शेयर का खेल हुआ, वैसे ही शेयर का खेल होगा और खत्म कर लिया जाएगा। congress पार्टी कह देगी कि हमने जो है हमने बेच दिया इसको।
नहीं तो देखिए, जैसे नेशनल हेराल्ड में जैसे ही Subramanyamwami गए तो साढ़े सात सौ करोड़ की संपत्ति तो जब्त हो गई, जितनी संपत्तियाँ सब जब्त हैं। इस समय कहीं एक आध कोई भूले भटके बची है तो बची हो, अन्यथा delhi, भोपाल, बम्बई, लखनऊ सब जगह संपत्तियाँ इनकी जब्त हो चुकी हैं। तो वैसे वो भी जब्त होगी। वो जो आज की तारीख में इनकी कमाई का साधन बना हुआ है, उस पर प्रहार करना चाहिए। राजीव गांधी फाउंडेशन को नोटिस जानी चाहिए मनीष।
बिल्कुल, और हम ये अपेक्षा करेंगे, हम लोग इस मुद्दे को उठा रहे हैं, हमारा मंच इतना बड़ा नहीं है अमर सतीश जी लगातार, लेकिन ये ज़िम्मेदारी है मैं प्रयास करूँगा कि अशोक श्रीवास्तव इसको दूरदर्शन पे उठाएँ, और मैं बात होगी तो यदि प्रखर श्रीवास्तव से तो मैं करूँगा कि इस मुद्दे को दूरदर्शन पे कम से कम उठ, और इतने सारे चैनल्स हैं, ये मुद्दा उठना चाहिए। जब इसको भाई सलाल, यदि तुम हिंडनबर्ग रिपोर्ट उठाते हो, यदि तुम राफेल का मुद्दा, एक चिरकुट सा कोई अखबार का मुद्दा उठाते हो, इतना बड़ा संपादक ये दावा कर रहा है फैक्ट के साथ, ये मुद्दा इंडियन टेलीविज़न चैनलों पे क्यों नहीं उठ रहा है? सिर्फ़ हम MANISH THAKUR और सतीश चंद्र मिश्रा ही इस पे विमर्श करने का, ये फैक्ट बताने की ज़िम्मेदारी रखता है।
और मनीष जी, इसके बाद हम लोग को मैंने कहा तो बहुत लंबी रिपोर्ट है, आप लोग जाके पढ़िएगा, क्योंकि एक ही बार में उन्होंने लिख दी है। खाली उतने ही पढ़े दे रहा हूँ जिसमें उन्होंने इसके लड़के का ज़िक्र किया, क्योंकि वो सबसे सनसनीखेज मामला है कि उन्होंने क्या लिखा है। उसके बाद फिर हम लोग दूसरे विषय पे आते हैं कि वो सबसे शर्मनाक है और उस पर राहुल गांधी को जवाब देना चाहिए। उन्होंने लिखा है कि राहुल विंची और वेरोनिक का, वेरोनिक कार्टे, कार्टेली को अंडमान में रहने के दौरान अपने होटल के कमरे में कोकीन का सेवन करते देखा गया था। ये जरा गौर करिए। और ये आदमी खुलकर लिख रहा है अपने अपने अखबार में। कोकीन का सेवन करते देखा गया था। अप्रैल 2019 में यह पता चला कि राहुल गांधी छद्म नाम राहुल विंची का उपयोग करते हैं और वेरोनिक कार्टेली के साथ उनके दो बच्चे हैं। न्याक विंची एक लड़का जो अब 19 साल का है और मिनिक विंची एक लड़की जो अब 15 साल की है। हालांकि राहुल और कार्टेली ने आधिकारिक तौर पर अपनी शादी का पंजीकरण नहीं कराया, लेकिन बच्चे अपने पिता का उपनाम विंची रखते हैं। गल्फ news के अनुसार 2003 में एक सामाजिक कार्यकर्ता और सेवानिवृत्त प्रोफेसर जॉन एम इट्टी ने अपनी प्रेमिका जुआनिता के साथ कोट्टायम के पास कुमार कुमार कोम में एक रिसॉर्ट में रहने के लिए अनैतिक तस्करी अधिनियम के तहत राहुल गांधी के खिलाफ कार्रवाई की मांग करते हुए एक याचिका दायर की थी। याचिका याचिकाकर्ता ने कहा कहा था कि राहुल और जुआनिता तीन दिनों तीन दिनों तक बैक वाटर लेक रिसॉर्ट में एक साथ रुके थे, भले ही उनकी शादी नहीं हुई थी। हमें राहुल विंची की अनिर्दिष्ट अनिर्दिष्ट पत्नी वेरोनिक कार्टेली उर्फ जुआनिता विंची से उनके बच्चों न्याक विंची और मिनिक विंची के जैविक पिता की पहचान के संबंध में कोई प्रतिक्रिया नहीं मिली। इन्होंने पूछा भी था राहुल गांधी से कि ये क्या है, तो उसकी कोई जवाब उसने नहीं दिया, वो चुप्पी साधे रहा। तो ये चुप्पी क्यों साधे हो? अगर तुम्हारे बच्चे नहीं तो कहते हमसे क्या लेना देना, किसके बारे में तुम पूछ रहे हो, कौन लोग हैं? नहीं, उसने चुप्पी साध ली, क्योंकि अगर वो पूछता, अगर कोई इस तरह जवाब देता तो पलट के कुछ और जवाब भी देता। और ये दर्शकों को बता दूं कि आप कहीं कंफ्यूज ना होइएगा, जो मैंने अभी पढ़ा है इसीलिए इसको पढ़ दिया कि वो जुआनिटा और वेरोनिक कार्टेली ये दोनों एक ही महिला हैं, ये अलग अलग नाम है दोनों के, अलग अलग नाम है, ऐसे लोगों के होते हैं अक्सर।
बिल्कुल, और इसीलिए इस मुद्दे को जरूरी है कि अलग टेलीविजन चैनल उठाए लगातार। यदि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट पर इतना बवाल हो सकता है तो एक जिम्मेदार अखबार का संपादक यदि पूरे फैक्ट के साथ लिखता है तो इसका जवाब तो देना।
और सामने और सामने आ गया, सामने आ रहा वो।